चलो भाई शुरू करो। Thank you sir. Sir ये केस रोज़े रोशन की तरह आया है। क्या क्या क्या? सर ये केस रोज़े रोशन की तरह आया है। अच्छा यहाँ उर्दू डिबेट का कंपटीशन चल रहा है? नहीं सर। तो आसान उर्दू में बात कर लें। Okay sir, sorry sir. Sir ये केस बहुत ही सिंपल है। मुलजिम के अकाउंट में कभी 50 करोड़, कभी 60 करोड़, कभी 70 करोड़ और कभी 80 करोड़ ट्रांसफर हो रहे हैं और ये ऐसे छुन्ने काके बने हुए जैसे इनको कुछ पता ही नहीं है। कोई जवाब आपके पास? और यार छोटा सा बच्चा है बेचारा, उसको तो बोलना तक नहीं आता, इतने बड़े बड़े इल्जाम लगा रहे हो। ये किसके अकाउंट में पैसे आ गए, ये किसके अकाउंट में पैसे आ गए, मुझे पता नहीं चला। और सर ये कोई बच्चा बच्चा नहीं है सर, ये पूरे दिनों का चूसनी लगाई हुई ड्रामे कर रहा है सर ये।
गु गु गा गा।
क्या? और यार उसका मतलब ये है कि वो खेलने कूदने में मसरूफ होता है, उसे नहीं पता लगा कि उसके अकाउंट में पैसे कहां से आ गए। यार इससे ज्यादा पथेटिक आंसर हो सकता है? इससे तो अच्छा था तुम जुर्म कबूल कर लेते, थोड़ी सी इज्जत तो रह जाती तुम्हारी। यार वैसे I agree with him. Sir देखो, एक दफा मैं अपने लाउंज में बैठा हुआ था, अचानक मेरे मोबाइल में 500 का बैलेंस आ गया, मैं तो परेशान हो गया। फिर पता लगा कि मेरे भाई ने गलती से डलवा दिया था। <laughs> सर मोबाइल में बैलेंस डलवाने और अकाउंट में करोड़ों डलवाने में बहुत फर्क है सर। अच्छा अच्छा अच्छा, कैसे? सर बैंक में पैसे डलवाने के लिए आपको अपनी डिटेल्स देनी पड़ती हैं, जिसको पैसे भेज रहे हैं उसकी डिटेल्स देनी पड़ती हैं, बैंक की डिटेल्स देनी पड़ती हैं।
हम्म। हाँ। नहीं नहीं नहीं, सही कह रहे हो।
It's complicated sir. अब तुम मुझे बताओगे कि बैंक में पैसे कैसे ट्रांसफर करते हैं? Sorry sir.
तुम्हें मैंने लास्ट वीडियो में भी समझाया था कि जब भी हाई प्रोफाइल केसेस लड़ने आया करो, अपना दिमाग घर पे रख के आया करो।
Sorry sir.
Anyways as usual तुम्हारे केस में बिल्कुल कोई जान नहीं है। तमाम सबूतों और गवाहों को मद्देनजर रखते हुए मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि तुम इस बच्चे को अपने साथ अपनी गाड़ी पर लेकर जाओगे, रास्ते में इसे हैप्पी मील दिलवाओगे, टॉय बिल्कुल ना भूलना, और इसे घर तक छोड़ के आना।
तुम्हें वाकई नहीं पता कि तुम्हारे अकाउंट में पैसे कहाँ से आए? यार वो दरअसल मैंने भी कुछ दिन पहले तुम्हें गलती से कोई दस करोड़ भेज दिए थे, अगर वो वापस मिल जाए तो।
अबे चले, बच्चा समझाए क्या? चल मुझे हैप्पी मील दिला।
Baby shark doo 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 baby shark doo doo.